पशू किसानों के लिए दोस्त भी है और धन भी इसलिए उन्हें अपने पशूओं के चारे को प्रात्मिक्ता देनी होती है लेकिन अपनी ही समस्याओं से जूज रहा किसान कई बार कम बारिश होने के कारण समझ नहीं पाता कि पशूओं के चारे का इंतजाम कैसे और कहां से करें भारत वर्ष में ज्यादा तर दुधारू पशू पसलों के अवशिश्ट खिला कर ही पाले जाते हैं हमारे देश में चारा सूखी घास और पशू दाने की कमी है इसलिए ये जरूरी हो जाता है कि हम चारे की खेती का विस्तार करें किसी भी चीज के लिए बैलेंस डोज की बात करते हैं तो पस्वों को भी हमको जो है हरा चारा दाना और मिर्नरल मिक्स्चर्स जो हैं यह तीनों जो हैं जो उनकी रिक्वार्मेंट के हिसाब से देना चाहिए अच्छे चारे से एक तो पस्व खुस होके अपना पेट भल लेत किसानों को चाहिए कि वे अपने पशुओं को चौबीसों घंटे साफ वो उचित मात्रा में पानी मोहया कराईं गर्मियों के मौसम में पशुओं को नियमित रूप से नहलाना चाहिए ताके वे खुद को ठंडा रख सकें क्रिशी जलवायू क्षेत्रों के अनुरूप चारे की फसलें उगाने के लिए किसानों को चारा फसलों का चयन करना चाहिए जो उनके लिए उप्युक पहें मसलन ज्वार, लूबिया और चारा घास जैसे संकर नेपियर घास, गिनी घास, चाइनीज कैबिज या चारा सरसूं, जल भराव क्षेत्रों में पैरा घास, धामन घास, पहाडी क्षेत्र के लिए नंदी घास, मार्वल या दिल्ली घास आदी उगाने चाहिए तथा खेत की मेड़ों पर मोरिंगा, ग्लिरिसीडिया, शेवरी, अगस्थी और खेजडी आदी चारे के पेड़ लगाने चाहिए किसान भाई जानते हैं कि क्रिशी विभाग, पशुपालन विभाग और डेरी विभाग द्वारा मिनी किट योजना के तहट अधिक पैदावार के लिए चारा उत्पादन में संस्तुत क्रिशी विधियों के साथ विभिन्व चारा फसलों के उन्नत या सत्यापित बीज उ अपलब्ध कराए जाते हैं. इसके अलावा किसान भाई गन्ने से चीनी बनाने में जो गन्ने की खोई निकलती है उसे चारे के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं. पेड़ पौधों वो सबजीयों की पत्तियों को सूखे की स्थिती वाले क्षेत्रों में पाई जाने वाले कैक्टस को, नीम के बीज की खल और सड़े गले खाद्यानन के दानों को पशुओं के चारे के रूप में प्रियोग कर सकते हैं. पशुओं के चारे के मुख्य स्रोध हैं धान, गेहू, जौ, बाजरा, मक्का, ज्वार और रागी जैसी फसलों के अवशिष्ट. इसलिए ये जरूरी है कि यूरिया, नमक और मिनरल मिक्स्चर मिला कर और उपर से शीरा डाल कर पशुओं के पोशन में गुणवत्ता में आप ब्रिध्धी कर सकते हैं और अपना दुग्ध उत्पादन बढ़ा सकते हैं. आपकी खाने की जो मेथड है, उसमें क्या-क्या चेंज करना है कि मुनाफ़ा ज्यादा हो और फेडिंग कोश्ट में मिनिमुम हो. उसके हिसाब से दूद में प्रोडुक्शन में फाइदा होगा, फेट में सुधर होगा, एसेने में सुधर होगा, जानवर की पूरी तंद नाइट्रोजन की फसल यहरी खाद को फसल चक्र के रूप में अपनाना चाहिए. गुबर की खाद की आपूर्ती कम है, इसलिए हरी खाद उनके लिए एक अच्छा विकल्प हो सकती है. धेचा और सनई की जड़ों पर पाई जाने वाली गाठें वातावरन से और अन्य तत्व प्रचुर मात्रा में संचित रहती हैं. लिहाजा इनकी खाद पसलों के लिए लाभदायक होती है. रिज का या लूसन घास मटर परिवार का एक फूल देने वाला पौधा है, जिसकी खेती एक महत वपून चारे की फसल के रूप में की जाती है. रिज का को पूरे संसार में पशुओं के चारे के रूप में उगाया जाता है और इसकी ज्यादा तर खेती सूखी घास के रूप में होती है. लेकिन मुख्य रूप से इसका प्रियोग दूध देने वाले पशुओं के चारे के रूप में होता है क्योंकि इसमें प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है तथा पचाने वाले रेशे भी ज्यादा होते हैं इसका इस्तेमाल मांस प्रदान करने वाले जानवरों के चारे के रूप में भी किया जाता है किसान भाई ये भी ध्यान रखें कि हरी खाद को भूमी में मिलाने के बाद भी समय पर अगली फसल लेना जरूरी है किसान भाई अधिक उपज देने वाली प्रजाती का विकास तथा उच्च पोशन एवं समय पर तयार होने वाले पसल चक्र को अपनाई जैसे संकर नेपियर घास के साथ गर्मियों में लूभिया और सर्दियों में बरसेम या रिजका लगाई तथा गर्मियों में मक्का और लूभिया, खरीफ में ज्वार और लूभिया और फिर रबी में बरसेम या रिचका के साथ जाई और चाइनीस कैबिच की मिश्रित फसलें बोई चारे वाली फसलों का कृषी का क्षेत्र बढ़ाना मुश्किल है लेकिन अधिक चारे की उपज देने वाली किस्मों को तथा बहु वर्षी ये चारे को कम ख्षेत्र में खेती करके चारे की कमी के समय चारे का संड़क्षन कर पशुओं को उसे उपलब्ध करा सकते हैं जब चारा अधिक होता है तो साइलेच के रूप में संड़क्षन कर पशुपालन में अधिक लाब लिया जा सकते हैं किसान भाई ध्यान रखें कि चारे की हमेशा कुट्टी काट कर ही पशुओं को उसे खिलाएं तथा हरी घास के साथ सूखी घास वद्दाना मिलाकर ही पशुओं को खिलाएं